हेलो जी, हेलो जी, हेलो जी, कैसे हो यार, क्या हाल है और क्या चल रहा है मेरे दोस्तों। बहुत सारे लोग समझते हैं मेरे जैसे Photographer जो इतने सालों से Photography कर रहे हैं और Street Photography कर रहे हैं वो कोई गलती नहीं करते। आप देखते हो एक फाइनल पिक्चर, आप देखते हो एक best of the best picture और आपको लगता है कि भाई मतलब ये तो बहुत एक्सपीरियंस्ड Photographer है और ये हमेशा अच्छी ही पिक्चर लेता है। ऐसा कुछ नहीं है। मैं भी गंदी पिक्चरें लेता हूँ, मैं भी बेकार पिक्चरें लेता हूँ, लेकिन वो जो Struggle है उस पिक्चर तक पहुँचने का, वो एक प्रोसेस है। और उस पिक्चर को, जिस पिक्चर को आप फाइनली देखते हो, उसके आगे और उसके पीछे बहुत सारी बेकार पिक्चरें भी होती हैं और कभी-कभी सारी पिक्चरें ही बेकार होती हैं, हमको भी कुछ नहीं मिलता है। Street Photography का शायद यही एक मज़ा है कि ये एक चैलेंज होता है कि आप Struggle करते हो, आप चीज़ों को अनएक्सपेक्टेडली एक्सपेक्ट करते हो, लेकिन चीज़ें आपके हिसाब से नहीं होती। बहुत बार, बहुत बार मतलब 90% ऑफ the time वो वैसी नहीं होती जैसा आप सोच रहे हो या जैसा आप एक्सपेक्ट कर रहे हो। और इसी के लिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आज आपको अपनी एक पिक्चर जो मैंने सोशल मीडिया पे पोस्ट करी है, इंस्टाग्राम पे भी पोस्ट करी है और काफ़ी लोगों को वो पिक्चर पसंद आई, लेकिन उसके पीछे की कहानी क्या है, उस पिक्चर तक मैं पहुंचा कैसे, मैंने क्या गलतियां करी, या जो फाइनल पिक्चर मैंने सेलेक्ट करी वो पिक्चर वो पिक्चर मैंने क्यों सेलेक्ट करी, या उस पिक्चर में ऐसा क्या था कि मैंने उस पिक्चर को फाइनली सोचा कि हाँ मैं इस पिक्चर को सोशल मीडिया पर शेयर कर सकता हूँ। तो ये प्रॉब्लम जितने भी नए फोटोग्राफर्स हैं उनको भी बहुत आती है कि वो मुझसे बहुत बार पूछते हैं कि सर कैसे पता करें कि कौन सी पिक्चर अच्छी है। ये जानना कि कौन सी पिक्चर अच्छी है या किस पिक्चर को पोस्ट करना चाहिए, ये एक्सपीरियंस के साथ आता है। आप गलतियां करते हो, उन गलतियों से सीखते हो और, और लोगों के काम से जब आप अपना काम कंपेयर करते हो और आपने जो अपने दिमाग में एक इमेज बनाई हुई थी कि मुझे ये पिक्चर ऐसी चाहिए थी, जब वो पिक्चर वैसी आ जाती है तो वो पिक्चर फिर आप सोशल मीडिया पे शेयर करते हो और आपको लगता है कि हाँ मैं इस पिक्चर को दिखा सकता हूँ और ये मेरी कैपेबिलिटी के हिसाब से या मेरी एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से बिल्कुल सही पिक्चर है। ठीक और गलत कुछ नहीं होता, ठीक और गलत सिर्फ आपकी सोच है, पर उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें काम करती हैं, जैसे कि Photography की टेक्निक्स हैं, Photography में जिस तरह से एक्सपोजर काम करता है, या आप जिस चीज़ को जैसा चाह रहे थे वो चीज़ वहाँ पर वैसी आई है या नहीं आई है, कॉम्पोजिशन के रूल्स या बहुत सारी चीज़ें। तो हम इस पिक्चर को देखते हैं और ये है वो फाइनल पिक्चर जो आप लोगों ने देखी। अब ये पिक्चर जो फाइनल पिक्चर थी आपने ऐसे देखी, लेकिन ये पिक्चर से पहले क्या हुआ, बाद में क्या हुआ, और वो पिक्चरें जो पिक्चरें मैंने नहीं सेलेक्ट करी उनमें क्या गड़बड़ थी, मैं वो बताने की कोशिश करूंगा। उससे पहले मैंने ये पिक्चर यहाँ से खींचनी स्टार्ट करी। मैं एक जगह पर पहुंचा और वहाँ पर मुझे एक बंदा दिखा जो ऊपर चढ़ा हुआ था और एसी ठीक कर रहा था, जिसका पिछवाड़ा मुझे दिख रहा था और कलर कॉन्ट्रास्ट था वहाँ पर। कलर कॉन्ट्रास्ट मतलब उसने ब्लू जीन्स पहनी हुई थी और पीछे की तरफ डार्क था और एक अच्छा विजुअल था, एक अनयूजुअल चीज़ थी जो Street Photography में मैं ढूंढता रहता हूँ, जिसको मैं मसाला बोलता हूँ, मुझे वो मिला, दिखा। लेकिन अब चैलेंज ये था कि मुझे एक पिक्चर मैंने अपने दिमाग में बनाई इस विजुअल को देखकर, इस सीन को देखकर जो मेरे सामने हो रहा था, और मैं उसको अचीव करने के लिए लग गया। मैंने ये पहली पिक्चर खींची, इस तरह से आई, लेकिन मुझे फिर भी कोई दम नहीं लगा इस पिक्चर में। और फिर मैंने उसके बाद ये अगली पिक्चर खींची, थोड़ा सा लेफ्ट में हुआ, फिर भी मुझे कोई इस पिक्चर में ठीक से नहीं लगा, क्योंकि मुझे ये जो लाइन है जहाँ पर ये चढ़ा हुआ था, ये दीवार थोड़ी सी पर्सपेक्टिव टेढ़ा लग रहा था। लेकिन मुझे बस ये था कि जल्दी से ये पिक्चर खींचनी है, क्योंकि मुझे पता था कि ये बंदा कभी भी खड़ा हो सकता है। तो मैंने अगली पिक्चर खींची, थोड़ा सा लेफ्ट होकर फिर अगली पिक्चर खींची, ये भी पिक्चर मुझे ठीक नहीं लगी, डिस्ट्रैक्शंस मुझे काफ़ी सारे लग रहे थे। और जो मेरा एम था कि इस पिक्चर को और स्ट्रॉन्ग बनाना है, मेरे लिए यहाँ पर तीन चीज़ें जो काम कर रही थी कि यहाँ पर एक ये पोस्टर लगा हुआ था जिसके ऊपर एक सीसीटीवी का कैमरा जो होता है उसकी फोटो बनी हुई थी, और ये बंदा ऐसे झुका हुआ है, एक अनयूजुअल सी पोज है, नीचे ये तार लटक रहे हैं और एक बॉटल थी। और फिर मैंने थोड़ा सा और लेफ्ट में जाके ली पिक्चर, लेकिन यहाँ से भी बेकार पिक्चर लगी मुझे और ये पिक्चर हिल भी गई, पिक्चर ठीक नहीं आई। और फिर मैंने ये थोड़ी सी पास जाके पिक्चर लेने की कोशिश करी, अपना हाथ ऊपर करा और थोड़ा सा उसको ठीक से कंपोज करने की कोशिश करी। फिर मैंने एक और पिक्चर ली, फिर एक और पिक्चर ली, एक और पिक्चर ली, मैं लेता रहा पिक्चरें और ये अगली पिक्चर, अगली पिक्चर, फिर मैंने वर्टिकल लेने की कोशिश करी और एक और वर्टिकल को पिक्चर ली और फिर वो बंदा खड़ा हो गया। लेकिन आ, मुझे जो पिक्चर चाहिए थी वो पिक्चर ये वाली पिक्चर है जो मैं अब आपको दिखाने वाला हूँ। और जो पिक्चर मुझे चाहिए थी, मुझे चाहिए थी एक वेल बैलेंस्ड पिक्चर जिसमें कि ये दीवार की जो लाइन है ये सीधी आए और मुझे लेफ़्ट और राइट में जो चीज़ें हैं वो बैलेंस होती हुई दिखें। तो मैंने क्या करा, वहाँ पर एक गाड़ी खड़ी हुई थी, मैं उस गाड़ी के ऊपर खड़ा हुआ, मतलब उसके टायर के पास जाकर उसके टायर के ऊपर खड़ा हुआ और हाथ ऊपर करके मैंने ये फाइनल पिक्चर ली। अब इस फाइनल पिक्चर में लाइन बिल्कुल सीधी है, एसी पे जो रॉड्स लगी हुई हैं लेफ्ट में और राइट में वो उस तरफ पॉइंट कर रही हैं, और वो जो कैमरा का फोटो है वो भी दिख रहा है और वो बंदा दिख झुका हुआ दिख रहा है। पीछे की तरफ थोड़ा सा डार्क है तो वो ब्लू जीन्स काफ़ी स्टैंड आउट हो रही है और पिक्चर थोड़ी बहुत बैलेंस्ड है, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ी एक्स्ट्रा जगह छोड़ी। मैंने सोचा कि शायद बाद में मैं इस पिक्चर को क्रॉप कर लूँगा, क्योंकि जिस गाड़ी के ऊपर खड़ा होकर मैं ये पिक्चर ले रहा था वो काफ़ी पीछे थी और मैं फिक्स्ड लेंस यूज़ कर रहा था, 18 एम एम फूजी फिल्म से ये पिक्चर ले रहा था और ऑटो पे शूट कर रहा था। मतलब कोई ऐसा नहीं कि मैं एक्सपोजर सेट कर रहा हूँ या कुछ और सेट कर रहा हूँ। तो जब आप Street Photography कर रहे होते हो तो आपके लिए वो जो कंटेंट है, उस वक्त जो चीज़ हो रही है वो इम्पॉर्टेंट है। तो आप अपना Struggle इस चीज़ पे ना करें कि भाई एक्सपोजर क्या देना है, ये कर दो, ओवर कर दो, अंडर कर दो, उसको ना देखते हुए आप उस चीज़ को देखोगे जो चीज़ आपके सामने हो रही है।
फाइनली मुझे ये पिक्चर मिली और इन सारी पिक्चरों में मैंने 16 पिक्चरें खींची एक पिक्चर के लिए, और 16 पिक्चरें मुझे बिल्कुल बेकार लगी क्योंकि वो कोई पिक्चर टेढ़ी थी, कोई ब्लर थी, कोई हिली हुई थी। और फाइनली मैंने जब ये ऊपर चढ़कर अपना हाथ ऊपर कर कर ये पिक्चर ली तो ये मुझे थोड़ी सी बैलेंस लगी और फिर इसको मैंने थोड़ा सा क्रॉप करा और ऊपर से जो उसका जो पोर्शन था उसको हटाया, जो ये ऊपर लाइन आ रही थी उसको हटाया। ये फाइनल पिक्चर है जो आपके सामने आती है। थोड़ा सा कंट्रास्ट बढ़ाया, थोड़ी सी सैचुरेशन बढ़ाई और यहाँ पर ये पिक्चर एक पूरी कहानी कह रही है और पिक्चर थोड़ी सी बैलेंस होती है। लेफ्ट में जो बंदा खड़ा है, राइट में जो एक और एसी है उससे ये बैलेंस्ड होती है। बीच में एक दीवार है, यानी यानी कि वो पार्टीशन है, और जो उसका पिछवाड़ा है वो भी एक पार्टीशन की तरह है। अगर आपका दिमाग गंदी तरह से चलता है तो वो गंदी तरह से चलाओ, तभी आप एक स्ट्रॉन्ग विजुअल निकाल पाते हो। क्योंकि Street Photographer जो है वो एक ऐसा इंसान है जो सपनों में रहता है, जो चीज़ों को विजुअलाइज करता रहता है, जो ख्याली पुलाव बनाता रहता है अपने दिमाग में और उन चीज़ों को वो अपनी पिक्चर में लेकर आने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर मेरे दिमाग में जो आइडिया चल रहा था वो यही आइडिया चल रहा था कि ये बंदा जो खड़ा है, इसका जो पिछवाड़ा दिख रहा है, it is in two parts, left and right. The same way बीच में दीवार है और दीवार के ऊपर वो जो पोस्टर लगा है वार्निंग का साइन, मतलब वो कह रहा है भाई वार्निंग, तो मतलब वो देख रहा है, एक कोई चीज़ है जो उस बंदे को देख रही है। और राइट साइड में जो एक और एसी लगा है उसके ऊपर जो रॉड लगी है वो उस तरफ डायरेक्शन को, मतलब आपकी आंख को पुश करती है कि आप उधर की तरफ देखो। तो वो उसको लीडिंग लाइन की तरह मैंने यूज़ करने की कोशिश करी। और येलो जो बॉटल लटक रही है वो भी आपका अटेंशन ग्रैब करती है, प्लस नीचे से एक ऑरेंज कलर का तार है जो ऊपर की तरफ जा रहा है, तो वो भी लीडिंग लाइन की तरह काम कर रही है। तो हम ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं एक विजुअल में, एक कॉम्पोजिशन में, जिसको यूज़ करते हैं और वो सबकॉन्शियसली जो व्यूअर है जब उस पिक्चर को देख रहा होता है तो वो उसको पुश करता है मेन कैरेक्टर की तरफ या मेन सब्जेक्ट की तरफ या मेन आइडिया की तरफ कि हाँ ये देखो। तो ये है तरीका किसी भी पिक्चर तक पहुंचने के लिए। लेकिन फाइनली हम एक पिक्चर देखते हैं और हमको लगता है कि सर ने परफेक्ट पिक्चर खींची या सर को भी इतना एक्सपीरियंस था कि उन्होंने परफेक्ट पिक्चर खींची, लेकिन ये परफेक्ट पिक्चर इम्परफेक्शन से बनी है। मतलब आपने पहले गलतियां करी, उन गलतियों को ठीक करा और ये सारी चीज़ें फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में हो रही होती हैं। अगर मैं टाइम देखूं तो ये मेरे ख्याल एक मिनट में ये सारा कुछ हो गया होगा। लेकिन जितनी आप प्रैक्टिस करते हो उतनी जल्दी आप अपने आप को अडेप्ट कर पाते हो किसी भी सीन में और किसी भी विजुअल को कंपोज करने में। लोग कई बार पूछते हैं कि सर पिक्चर में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, कंपोजिशन इंपॉर्टेंट है, एक्सपोजर इंपॉर्टेंट है या कंटेंट इंपॉर्टेंट है। मेरे हिसाब से एक स्ट्रॉन्ग विजुअल में It is a combination of everything. तो सारी चीज़ों का मिश्रण है एक स्ट्रॉन्ग विजुअल। तो इस तरह से बनती हैं अपन की स्ट्रॉन्ग विजुअल्स। अपन भी गलती करते हैं, अपन भी Struggle करते हैं। जब हम स्ट्रीट पे निकलते हैं या जब हमारे सामने कोई विजुअल आता है, उसको जज करने में, उसको समझने में कई बार, कई बार क्या बहुत बार पिक्चरें मिस हो जाती हैं। कोई भी परफेक्ट Photographer नहीं है, कोई भी गारंटी नहीं कर सकता कि अगर मैं बाहर निकला हूं तो मैं आज पिक्चर लेकर आऊंगा ही आऊंगा। पर ये सोच के मत जाओ कि मुझे पिक्चर लेकर आनी है, मुझे इस तरह की पिक्चर लेनी है। Go with the open mind. जो भी चीज मिल रही है उसको एम्ब्रेस करने की कोशिश करो, उससे सीखने की कोशिश करो, उसको समझने की कोशिश करो। आप कुछ ना कुछ सीख कर आओगे। इवन दो अगर आप गलती भी करते हो तो भी आप कुछ ना कुछ सीख कर आओगे जो आपके अगले शूट में आपकी मदद करेगा एक और स्ट्रॉन्ग विजुअल बनाने के लिए। और ये जो बंदा आपको दिख रहा है वो भी गलतियां करता है, लेकिन अपनी गलतियों से सीखने की कोशिश करता है और किसी चीज का पीछा नहीं छोड़ता। मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में। Till the next time, take care, bye bye and ciao. Photo खींचते रहो और अच्छा माल लेकर आओ। Bye bye.